हेलो लर्नर्स, ये हमारा हिंदी सेशन का वीडियो है। लास्ट हमने कारक पढ़ा था और वचन पढ़ा था। अभी हम सर्वनाम पढ़ेंगे। सर्वनाम के पहले हम संज्ञा पहले पढ़ चुके हैं कि संज्ञा क्या होता है। तो संज्ञा के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें हम सर्वनाम कहते हैं। राजीव देर से घर पहुंचा क्योंकि उसकी ट्रेन देर से चल रही थी। इस वाक्य में उसकी का प्रयोग राजीव के लिए प्रयोग हुआ है, तो अतः उसकी शब्द सर्वनाम कहा जाएगा। हिंदी में सर्वनामों की संख्या ग्यारह है, जो हैं मैं, तुम, आप, यह, वह, जो, सो, कोई, कुछ, कौन, क्या। चलिए पुनरा पुनरावृत्ति से बचने के लिए संज्ञा शब्दों के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है वे सर्वनाम कहलाते हैं। सर्व का अर्थ है सबका नाम और अर्थ है संज्ञा, अर्थात संज्ञाओं के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द को सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम विकारी होते हैं और इनके भी कारकीय रूप बनते हैं। अंतर केवल इतना है कि सर्वनाम संबोधन के रूप नहीं होते। सर्वनाम के प्रकार हैं पुरुषवाचक सर्वनाम, जो सर्वनाम बोलने वाले, सुनने वाले अथवा किसी अन्य व्यक्ति के जिसके विषय में कुछ कहा जाए का ज्ञान कराए, वे पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष। उत्तम पुरुष जैसे मैं, हम, मेरा, हमारा, हमारी आदि। मध्यम पुरुष तू, तुम, आप, तेरा, तुम्हारा आदि। अन्य पुरुष वह, वे, उसका, उनको आदि। निश्चयवाचक सर्वनाम है जिस सर्वनाम से किसी निश्चित व्यक्ति अथवा वस्तु का ज्ञान हो उन्हें हम निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे यह, वे, वह, वे आदि। अनिश्चयवाचक सर्वनाम, जो सर्वनाम किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध न कराए उसे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे कुछ, कोई आदि। संबंधवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम वे हैं जो एक शब्द का दूसरे से संबंध जोड़ते हैं, जैसे वैसा, जैसा, उसकी, सो, जो, जिसकी आदि। प्रश्नवाचक सर्वनाम, जिस सर्वनाम का प्रयोग किसी वस्तु या व्यक्ति के विशेष में प्रश्न प्रश्न करने के लिए किया जाता है उसे प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे किसको, कौन, क्या, कौन आदि। निजवाचक सर्वनाम, जो उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष अथवा अन्य पुरुष अपने आप बोध कराए वह निजवाचक सर्वनाम कहलाते हैं, जैसे स्वतः, आप, स्वयं, अपने आप आदि।
ना, अब सर्वेक्षित भाषाओं में सर्वनामों के रूप। हिंदी में मैं, मराठी में मी और ये मारवाड़ी में हूँ, गुजराती में हूँ और मैं, उर्दू में मैं, सिंधी में मंझो। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस तालिका में लिखा है कि अलग अलग भाषाओं में सर्वनामों को किस किस तरह से बोला जाता है। तो ये था हमारा सर्वनाम। आशा करती हूँ आपको वीडियो समझ में आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.